लोकसभा चुनाव अगले साल ही होने वाला है और ऐसे में देश की सभी राजनीतिक पार्टियां चुनावी मोड में नजर आ रही है। चुनाव को लेकर सभी राजनीतिक पार्टियों की सरगर्मी भी बढ़ी हुई है। आपको बता दें कि एक तरफ जहां बिहार और उत्तर प्रदेश की राजनीति से ही कहा जाता है कि देश की राजनीति निर्धारित की जाती है, तो ऐसे में बिहार के सीमांचल की बात करें तो सीमांचल में पहले बीजेपी की ओर से अमित शाह, फिर महागठबंधन की ओर से सभी सातों दलों के नेताओं ने रैली की। इनमें मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और डिप्टी सीएम Tejashwi यादव के अलावा जीतन राम मांझी और अन्य दलों के नेताओं ने भी शिरकत की। जिसके बाद असदुद्दीन Owaisi ने सीमांचल में अधिकार पदयात्रा कर अपनी रणनीति के संकेत दे दिए। पहले राजनीतिक जानकारों को लगा कि असदुद्दीन Owaisi सीमांचल में ही अपना फोकस रखेंगे, पर अब उनके बिहार से लौटने के बाद एआईएमआईएम की रणनीति का खुलासा हुआ है। माना जा रहा है कि एआईएमआईएम अब केवल सीमांचल पर फोकस नहीं रखेगी, बल्कि बिहार के अन्य जिलों में जहां मुस्लिम आबादी प्रभावी है, वहां भी अपना फोकस बढ़ाने जा रही है। अगर Owaisi की रणनीति को लोकसभा और उसके बाद विधानसभा चुनाव में थोड़ी सी भी सफलता मिली तो यह महागठबंधन और खास तौर से राजद नेता Tejashwi यादव के लिए बड़ा झटका साबित हो सकता है। एआईएमआईएम के रणनीतिकारों का मानना है कि इस बार पार्टी की नजर मुंगेर, भागलपुर, कटिहार, बेगूसराय और चंपारण पर है और पार्टी ने वहां अपनी तैयारी शुरू कर दी है। जानकार इसे एआईएमआईएम की बड़ी रणनीति मान रहे हैं और उनके अनुसार इससे महागठबंधन को दिक्कत हो सकती है। Owaisi सीमांचल के बाद एआईएमआईएम के लिए जमीन की तलाश कर रहे हैं। अगर उनका प्लान सफल हो गया तो यह बिहार की राजनीति में बहुत बड़ा परिवर्तन होगा। एआईएमआईएम के बिहार प्रदेश अध्यक्ष अख्तरुल इमाम का कहना है कि अगले साल लोकसभा चुनाव को ध्यान में रखते हुए कई जिलों में पार्टी का बेस बढ़ाने पर काम चल रहा है। हाल ही में जब असदुद्दीन Owaisi सीमांचल के दौरे पर आए थे और अधिकार पदयात्रा की थी तो पार्टी पदाधिकारियों के साथ बैठक में उन्होंने खास तरह की रणनीति बनाई, जैसा कि सूत्र बता रहे हैं। सूत्रों की माने तो Owaisi ने सीमांचल के अलावा गोपालगंज और कुर्नी विधानसभा सीटों के उपचुनाव के नतीजे से उत्साहित होकर तय किया है कि एआईएमआईएम अब केवल सीमांचल में ही सीमित नहीं रहने वाली। सीमांचल में लोकसभा की चार और विधानसभा की 24 सीटें हैं। इन पर तो Owaisi अपनी नजर रखे ही हुए हैं, पर उनका निशाना कुछ ऐसे जिलों पर भी है जहां मुस्लिम वोट बैंक प्रभावी है। अभी एआईएमआईएम का फोकस सीमांचल पर तो है ही। सीमांचल में पिछले विधानसभा चुनाव में पार्टी ने शानदार प्रदर्शन किया था और पांच सीटें जीतने में सफलता मिली थी। हालांकि राजद ने चार विधायकों को तोड़कर Owaisi की पार्टी को बड़ा झटका दिया था। अभी Owaisi सीमांचल में हुए नुकसान की भरपाई के अलावा राजद को अन्य जिलों में जैसे को तैसा वाला झटका देने की रणनीति बना रहे हैं। इस तरह महागठबंधन को दो तरफा लड़ाई लड़नी होगी। एक तरफ उसका मुख्य मुकाबला बीजेपी से होगा तो Owaisi की पार्टी भी पीछे से वार करने वाली है, जिससे महागठबंधन खासतौर से राजद नेता Tejashwi यादव को सजग रहना होगा।
Tufcon XT600 HCR TMT Rebar। अब इंडिया बनेगा एक्स्ट्रा टफ। घर को बनाना है एक्स्ट्रा टफ।
टफकॉन XT के साथ।